सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का आज के एक और नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आज 21 तारीख है और आज के दिन आंगनबाड़ी केंद्रों पे कौन सी गतिविधि होने वाली है, इसके बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं, आज 21 मार्च 2023 है और इसमें जो मेन पॉइंट है आप लोगों को यहाँ पे देख पा रहे हैं, लिखा गया है कि माता समूह के साथ बैठक करनी है। जो पोषक क्षेत्र के गर्भवती धात्री महिलाएं हैं या जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनकी माताओं के साथ बैठक आयोजित करनी है, ठीक है। और बैठक में आप लोगों को क्या करनी है कि जो लाभार्थी आपके यहाँ पे आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे आएंगी उनको पोषण, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता संबंधी जो जागरूकता है उसके बारे में बताना है, साफ सफाई के बारे में बताना है, ठीक है। उसके बाद किचन गार्डन का महत्व के बारे में भी समझाना है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो है यहाँ पे श्री अन्न मिलेट को दिया गया है। जैसे कि श्री अन्न मिलेट के बारे में जो भी लाभार्थी हैं उनको जागरूक करना है। जो मोटे अनाज होते हैं जिसमें पौष्टिक भरपूर मात्रा में मिलती है, इसके बारे में उनको अपने आहार में शामिल करने के बारे में बताना है। पौष्टिक आहार लेने से जो फ़ायदे हैं उसके बारे में बताना है। तो इस प्रकार की जो बातें हैं वो गर्भवती धात्री और बच्चों के माताएं हैं उनको इस बारे में समझाना है। फिर उसके बाद यहाँ पे ऊपरी आहार का महत्व के भी बारे में समझाना है। जैसे कि जो छः माह के बच्चे हो जाते हैं उसके बाद उनको ऊपरी आहार दिया जाता है, तो इनके बारे में भी जो बच्चों के माताएं हैं उनको ये सब समझाना है, ठीक है। तो इस प्रकार के इन विषयों पर चर्चा करना है। और अगला जो पॉइंट है यहाँ पे गृह भ्रमण। जब आप गृह भ्रमण करने जाएंगी तो जो धात्री महिलाएं हैं खासकर उनको खान पान में श्री अन्न मिलेट का जो महत्व है उसके बारे में बताना है कि उनको अपने आहार में जो श्री अन्न मिलेट जैसे कि मोटे अनाज, ज्वार, बाजरा, रागी, इस प्रकार के जो अनाज हैं उसके महत्व के बारे में बताना है कि वो अपने आहार में इसको शामिल करें, पौष्टिक इसमें भरपूर मात्रा में मिलती है, ठीक है। तो इस प्रकार से इनको गृह भ्रमण के दौरान ये जानकारियाँ देनी है। उसके बाद अगला जो पॉइंट है हैंड वॉशिंग। जैसे कि आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को ट्रेनिंग वगैरह मिला ही होगा कि हाथ हाथों की साफ़ सफाई कैसे रखनी है, बच्चों को कैसे सिखाना है, खाने से पहले हाथ धोना है, खाना खाने के बाद हाथ धोना है। तो इन हाथों की साफ़ सफाई के बारे में आप लोगों को जागरूकता फैलानी है, लाभार्थियों को बतानी है, बच्चों को बतानी है। तो इस प्रकार से आपको ये सारी चीज़ें आज के दिन करनी है। उसके बाद आता है यहाँ पे वृद्धि निगरानी। जैसे कि लिखा गया है कि आंगनबाड़ी केंद्र पर जीरो से छः साल के सभी बच्चों का वजन, ऊंचाई, ऑब्लिक लंबाई लिया जाना है एवं स्वयं में बच्चों की पहचान एवं उचित देखभाल संबंधी परामर्श देना है। ये जो वृद्धि निगरानी है वो आप लोगों को जीरो से लेकर छः साल के बच्चों का वृद्धि निगरानी करना है। पोषण ट्रैकर ऐप पे डेली कुछ ना कुछ बच्चों का हाइट वेट नापना है और उसको उसमें पोषण ट्रैकर ऐप में ऐड करना है। अब देखिए कुछ बहनें जो है वो कमेंट करके पूछती हैं कि सर सैम मैम को हम लोग नॉर्मल कैसे करेंगे। तो देखिए सैम मैम जो बच्चे अगर आपके पोषण ट्रैकर ऐप में दिखा रहे हैं तो उनको नॉर्मल नहीं करना है, उनको ऐसा बताना है जो उनकी माताएं हैं या उनके जो परिवार वाले हैं उनको बताना है कि सैम मैम जो अति कुपोषित बच्चे हैं उनको अधिक देखभाल करने की ज़रूरत है। और ये नहीं कि आप अपने पोषण ट्रैकर ऐप में उनको नॉर्मल कर दें और बच्चे का जो स्वास्थ्य है वो अति कुपोषित रहे, ऐसा नहीं करना है, नॉर्मल नहीं करना है। कुछ बहनें जो हैं वो नॉर्मल कर देती हैं, लेकिन ये नहीं करना है आप लोगों को, ठीक है। जो आप लोग वज़न और ऊंचाई एक्चुअल मापते हैं वही आप लोग डालेंगे। अगर सैम मैम दिखाता है तो बच्चों के जो माता पिता हैं उनको सलाह देंगे कि इसको, ये बच्चा जो है अति कुपोषित है, इसको इसको आप अच्छा खान पान खिलाएं ताकि वो बच्चे फिर से नॉर्मल हो जाए। उसके बाद आप लोग हाइट वेट मापेंगे, फिर से वो बच्चा नॉर्मल हो जाएगा, तो आप उसको पोषण ट्रैकर में डालेंगे तो खुद ब खुद नॉर्मल दिखाने लगेगा, ठीक है। तो आप लोगों को इस प्रकार से आज के दिन ये जो गतिविधि है वो करनी है। I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो में मैंने आज के जो गतिविधि है उसके बारे में पूरा जानकारी आप लोगों को दे दिया है। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा बहनों तक शेयर कीजिएगा। और यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।